हेलो दोस्तों आज एक बहुत ही प्यारा सुंदर सा डिजाइन बनाएंगी यह इस तरह से बनके आएगा फ्रेंट साइट से है और यह बैक साइट से है इस डिजाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हूँ चाहे वो गल्स्वैटर हो जैन्स्वैटर हो कार छे स्टीच एक्स्टा रहेंगे डिजाइन कवर करने के लिए जैसा स्टार्ट रहेगा वैससा ही एंड में भी रहेगा और एक एक स्टीच दोनों साइड में रहेगा सिलाई के लिए सिलाई वाला स्टीच जорुर रखियेगा तो यहाँ पे मेरे वान से तक Administra को चुका है तो डिजाइन शुरू करेंगे रो one से तो शुरू करेंगे slip करेंगे पहले stitch को दो उल्टे twist करेंगे right side का front से second stitch को पहले बना ले और फिर first वाले stitch को बनाए दो उल्टे 6 सीधे 1 2 3 तो यह हमारा एक साइट बन गया है रिपीट करेंगे दो उल्टे से शुरू करते हुए दो उल्टे ट्विस्ट करेंगे राइट साइड को फ्रंट से सेकंड स्टिच पहले बनेगा और फिर सेकंड वाला स्टिच बना ले अगें दो उल्टे छे सी थे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे तो यह हमारा सेट कंप्लीट हो गया है फिर से दो उल्टे से रिपीट शुरू करिएगा और आगे इसी तरह बनाते जाईएगा लास्ट में यह जो हमारे एक्स्ट्र वाले स्टिच है वो वैसे ही बनेगे जैसा हमारा स्टार्ट बनेगा तो इस स्टार्ट में हमने यहां पे दो उल्टे बनाए थे दो उल्टे त्विस्ट करेंगे राइट साइड को फ्रंट से सेकिंड और फिर वाला स्टिच बनाके और फिर दो उल्टे सिलाई वाले स्टिच को सीधा बनाए और रो को कम्पलीट कर लें तो यह हमारी राइट साइड कम्पलीट हो गई है टर्न कीजिए wrong side हमेशा सेम ही रहने वाली है जैसा stitch रहेगा वैसा ही बनाईएगा तो सीधे stitch को सीधा बनाए और उल्टे stitch को उल्टा बना ले तो wrong side मैंने यहाँ पर complete कर ली है टर्न कीजिए right side बनाएंगे again से row 1 और 2 को repeat करने वाले हैं तो slip करेंगे पहले stitch को 2 उल्टे right side का twist रहेगा front से second और first वाले stitch को बनाके फिर से दो उल्टे और 6 सीधे again इसी तरह से repeat करते जाईएगा यह हमारी row 1 फिर से बन रही है wrong side से आपने सेम वैसे ही बनाना है जैसा stitch होगा तो right side को complete कर लीजिए तो यहाँ पर मैंने row 1 और 2 को repeat कर लिया है अगें से फिर से row 1 को repeat करेंगे तो यह हम third time repeat कर रहे हैं तीसरी बार repeat हो रहा है यह हमारे design सेम ही रहेगा दो उल्टे right side का twist रहेगा और फिर से दो उल्टे और 6 सीधे अगें इसी तरह repeat करते हुए right side को complete करेंगे और फिर उसके बाद wrong side सेम ही रहेगी जैसा stitch है वैसा ही बनाते हुए आपने फिर से again row 1 और 2 को तीसरी बार repeat कर लेना है तो यहाँ पर मैंने तीसरी बार repeat कर लिया है row 1 और 2 को अगर आप इस तरह से यह देखें यह garter stitch को उल्टे वाले stitch को count करोगे तो यह 6 बन चुके हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 रोज हमारी बन चुकी है एक बार फिर से repeat करेंगे सेम इसी तरह से row 1 और 2 को तो slip करेंगे पहले stitch को दो उल्टे, twist करेंगे right side का और फिर दो उल्टे और 6 सी थे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे अगेन फिर से दो उल्टे से repeat करते हुए जैसे हमने row 1 बनाई थी वैसे ही right side को complete करें और जैसे हमने row 2 बनाई थी उस तरह से आपने wrong side को complete करना है so यहाँ पे मैंने wrong side complete कर ली है हमने row 1 और 2 को 4 बार repeat करा है आप count करोगे इस तरह से wrong side वाले stitches को तो यह हमारे total 8 बार row बन चुकी है हमारी next बनाएंगे slip करें पहले stitch को right side का twist रहेगा दो एक का front से दो stitch लें इन्हें आगे ले आएं और आगे वाले एक stitch को पीछे कर दें वापिश लेंगे सिलाई में और तीनो stitch सीधे बना दें एक दो और तीन यह हमने right side का twist बना लिया है तो same इसी तरह से फिर से दो एक का twist करेंगे लेकिन twist रहेगा हमारा left side को तो back loop से एक stitch लेंगे और इसे आगे लाएंगे और दो stitches को पीछे कर देंगे वापिश सिलाई में लेके तीनो stitch सीधे में बनाएंगे एक, दो और तीन तो यह हमारा एक right side का और एक left side का twist बन गया है अब अगेन फिर से left side का twist बनाएंगे back loop से एक stitch को लें और इसे आगे लाएंगे और दो stitches को पीछे कर दें वापिस सिलाई में लेके तीनों स्टिच सीधे बनाए अब राइट साइड का ट्विस्ट करेंगे अब यहाँ पे आप अगर देखोगे यह मेरे जो 6 स्टिचिस है इन्हें मैं इस तरह से बाइंड करूंगी बंद करूंगी तो यह मेरा लेफ्ट साइड का ट्विस्ट है तो इसे मैं राइट साइड को ट्विस्ट दूंगी तो फ्रंट से इस तरह से दो स्टिच लें इन्हें आगे लाएं और एक स्टिच को पीछे कर दें वापिस लेंगे सिलाई में और तीनों स्टिच सीधे में बनाए एक दो और तीन तो यह हमारा सेट कंप्लीट हो गया है इस इसी को आप रिपीट करते जाएगा तो फर्स्ट रहेगा राइट साइड का ट्विस्ट फ्रंट से दो स्टिच लेके और फिर उसके बाद रहेगा लेफ्ट साइड का ट्विस्ट पैक लूप से एक स्टिच लेके दो स्टिच पीछे कर देंगे और इन्हें सीधा बना दीजिए तो ये मेरा left side का 2-1 का twist हो गया है अगेन फिर से left side का twist करूँगी back loop से 1 stitch आके लाके 2 stitch पीछे करूँगी और 3 stitch सीधे बनाऊंगे अब front से 2 stitch लूँगी इन्हें आगे लाऊंगी और 1 stitch को पीछे कर दूँगी वापी सिलाई में लेके 3 stitch सीधे में बनेंगे तो अगेन फिर से आपने right side के twist के साथ शुरू करना है और इसी तरह repeat करते जाना है last वाला set सेम बनेगा जैसे हमारे extra stitch बनेगे वैसे ही हमारा starting में भी रहेगा तो start हमने 2 stitch right side से करा था तो front से 2 stitch ले इन्हें आगे ले आएं और 1 stitch को पीछे करें और 3 stitch बना दें एक, दो, तीन, तीन stitch सीधे अब back loop से 1 stitch को आगे लाएं और 2 stitches पीछे करें और इन्हें सीधा बना दें एक, दो, तीन last में सिलाई वाले stitch को सीधा बनाईए और row को complete कर लीजे तो ये हमारी right side complete हो गई है इस बार आपने wrong side सारी row उल्टे में बना के complete करनी है तो wrong side बन गई है next बनाएंगे, slip करेंगे पहले stitch को 6 सीधे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे दो उल्टे twist करेंगे right side का front से second stitch को पहले बनाएं और फिर first वाले stitch को बना लें अगें फिर से दो उल्टे फिर से repeat करेंगे 6 सीधे से एक, दो, तीन, चार, पांच, और छे दो उल्टे twist करेंगे फिर से right side का और दो उल्टे इसी तरह आगे repeat करते हुए right side को complete कीजिएगा और फिर से last वाला set सेम रहेगा जैसे start रहेगा तो start इस बार हमने 6 सीधे से करे थी तो last में हमारे extra वाले जो stitch है ये सीधे में बनेंगे और हमारी right side जो है वो complete हो जाएगी तो next बनाते हुए आप right side को complete कीजिए wrong side सेम रहने वाली है जैसा stitch रहेगा वैसा ही बनाईएगा तो wrong side मैंने बना ली है अगें जिस तरह से हमने पहले 4 बार repeat करा था row 1 और 2 को इसी तरह से आपने same इसी set को 4 बार repeat कर लेना है 6 सीधे, 2 उल्टे, twist करहेगा right side का और फिर 2 उल्टे इसी तरह repeat करते हुए इसे same जैसे हमने पहले 4 बार बनाया था total 8 row थी हमारी right और wrong side दोनों मिलाके उसी तरह से ये देखें ये 2 बार हमारी बन चुकी है row और again इसी तरह बनाते हुए आप इसे total 4 बार repeat कीजिए total हमारी अगर आप उल्टी stitches को count करोगे तो ये 8 सिलाईया रहेंगी तो आप इतना बना लीजिए फिर उसके बाद हम आगे next बनाएंगे तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा वीडियो skip कर रही हूँ वीडियो extra बन जाएगी तो आप जैसे पहले बनाया था वैसे ही इन stitches को repeat करते हुए आगे बना लीजिए तो यहाँ पे मैंने 4 टाइम डिजाइन को repeat कर लिया है तो जैसे हमने row 1 और 2 को repeat कर रहा था वैसे ही सेम इसे भी हमने जो है वो repeat कर लिया है अगर आप गाटर स्टिच से count करोगे यह उल्टे वाले स्टिच को count करोगे तो यह एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ आठ बर बन चुके हैं नेक्स्ट बनाएंगे डिजाइन स्लिप करेंगे पहले स्टिच को दो एक का ट्विस्ट करेंगे लेफ्ट साइड को बैक लूप से एक स्टिच को लें आगे ले आएं और दो स्टिच पीछे कर दें वापिस लेंगे सिलाई में और तीनों स्टिच सीधे बनाएं एक, दो, तीन अब राइट साइड को ट्विस्ट करेंगे दो एक का तो फ्रंट से दो स्टिच लेंगे इन्हें आगे लाएंगे और एक स्टिच को पीछे कर देंगे लेंगे और इनहें आगे लाएंगे और आगे वाले एक स्टिच पीछे कर देंगे वापिस ले सिलाई में तीनों स्टिच सीधे बना दें अब लेफ्ट साइड को ट्विस्ट करेंगे बैक लूप से एक स्टिच लेंगे इसे आगे लाएंगे और दो स्टिच पीछे कर देंगे वापिस सिलाई में लेके तीनों स्टिच सीधे बना दें तो ये हमारा एक सेट कम्प्लीट हो गया है अगें रिपीट शुरू करेंगे लेफ्ट साइड के ट्विस्ट से तो बैक लूप से एक स्टिच आगे आएगा और दो स्टिच पीछे जाएंगे वापिस सिलाई में लेके तीनों स्टिच सीधे बना देंगे और लेफ्ट साइड का ट्विस्ट हो जाएगा राइट साइड का ट्विस्ट करेंगे फ्रंड से दो स्टिच आगे लाके एक स्टिच पीछे जाएगा और तीनों स्टिच सीधे बन जाएगे अगे फिर से ट्विस्ट करेंगे राइट साइड को फ्रंड से से कि जो हो रहेंगे इन्हें आगे ले आए और एक स्टिच को पीछे कर दे अब इन दोनों स्टिच को वापी सिलाई में लेके राइट साइड का ट्विस्ट करेंगे अब लेफ्ट साइड का ट्विस्ट रहेगा बैक लूप से एक स्टिच आगे आएगा और दो पीछे जाएंगे वापी सिलाई में लेके तीनों स्टिच सीथे बना दे अगीन फिर से लेफ्ट साइड के ट्विस्ट से शुडू करिएगा और आगे बनाते जाईएगा मेरा ये जो लास्ट का सेट है वो सेम रहेगा जैसे फ्रंट का सेट है तो सेम रहेगा बैक लूप से पहले लेफ्ट साइड का ट्विस्ट करूँगी बैक लूप से एक स्टिच आगे लाके ये मेरा लेफ्ट साइड का ट्विस्ट हो गया है दो का और अब राइट साइड का ट्विस्ट करूँगी फ्रंट से दो स्टिच आगे लाके इसी तरह से आगे बनाते जाईएगा और right side को complete कर लिजिएगा wrong side same ही रहेगी तो इस बार हमारा कोई भी stitch सीधा उल्टा नहीं बना है तो सारी row उल्टे में बनाते हुए wrong side को complete करें तो यहाँ पे मैंने सारी row को उल्टे में बनाते हुए complete कर लिया है तो रॉंग साइट कम्प्लीट हो गई है टर्न कीजिए और हमारा डिजाइन भी जो है वो यहां पे कम्प्लीट हो गया है यह इस तरह से बनके आएगा बहुत आसान और प्यारा सा डिजाइन है जिनोंने अभी-भी नीटिंग शुरू करी है उनके लिए यह बहुत ही परफे तो ट्राइ करिएगा डिजाइन को और प्लीज भूलिएगा नहीं सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें मेरे चैनल को जिससे मैं और भी प्यारे-प्यारे वीडियो आपके साथ शेयर कर पाऊंगी तो भूलिएगा नहीं सब्सक्राइब जरूर करिएगा थैंक यू झाल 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 झाल